हेलो गाइज, इस वीडियो में हम दो एग्जाम्पल लेंगे और इस तरह के सवाल आपको करने आ जाएगा। हो सकता है इस तीस रुपया की जगह पर एक हज़ार, दस हज़ार, बीस हज़ार, एक लाख कुछ भी रहे और यहाँ पर दस प्रतिशत निकालने की जगह पर बीस प्रतिशत, साठ प्रतिशत, सत्तर प्रतिशत कितना भी दे दे तो आपको बिल्कुल डरना नहीं है। इस तरह के सवाल आपको बना देना है। मात्र इसमें दो ही क्वेश्चन करूँगा, आपको समझ में आ जाएगा। यहाँ पर सवाल है कि तीस रुपया का दस प्रतिशत निकालें तो क्या करना है, ध्यान दीजिए। पहले नंबर तीस रुपया लिख लीजिए, इसके बाद ये का का मतलब आप समझ लीजिएगा कि गुना हो जाएगा और कितना निकालना है हमें दस प्रतिशत, तो दस को यहाँ पर लिख दीजिए। और ये प्रतिशत का मतलब पता है क्या होता है, कहीं पर सौ लिखना होता है। तो अब आप क्या कीजिए, बटा में करके और सौ लिख दीजिए। अब जो जो कट रहा है काट दीजिए, तो जीरो जीरो से ये ख़त्म हो जाएगा और यहाँ भी जीरो है, ये भी जीरो है, ख़त्म, बच जाएगा तीन। ठीक है, तो ये तीन आपका आंसर हो चुका है। तो चलिए एक और उदाहरण लेते हैं। तो अगला उदाहरण कुछ इस प्रकार के है कि अस्सी रुपये का बीस प्रतिशत निकालें, तो आप अस्सी की जगह पर और भी ले सकते हैं। मैं आपको कह रहा हूँ बार बार अस्सी की जगह पर एक लाख, दो लाख कितना भी ले लीजिए और बीस प्रतिशत की जगह और कुछ भी ले लीजिए। ठीक है, तो यहाँ पर ध्यान दीजिए करना क्या है, बस अस्सी को लिख दीजिए और का है तो गुना का चिन्ह लगा दीजिए और बीस को कितना निकालना है, बीस प्रतिशत, तो बीस लिख दीजिए और बटा में लिख दीजिए सौ और जो जो कटेगा काट दीजिए, बस बात खत्म। जीरो जीरो से जीरो, जीरो से जीरो खत्म, यहाँ बच जाएगा आठ और दो, तो आप क्या कीजिए आठ और दो को गुना कर दीजिए तो हो जाएगा सोलह, तो ये आपका सोलह हो गया आंसर। तो गाइज इस तरह से बनाया जाता है। अगर वीडियो पसंद आया हो तो लाइक कर दीजिए। मिलते हैं एक और नए दिन नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।